हेलो बच्चों, मैं हूं अजय सर, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में welcome है। आज हम क्लास नाइन से Exercise 4.2 का क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू है, for all the following polynomials find the value of p zero, p minus one, p two and p three. ये सारे पॉलिनॉमियल्स हैं, इनका हम वैल्यू फाइंड करते जाएंगे, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो फर्स्ट हमारे यहाँ पे क्वेश्चन है p x is equals to four x cube plus two x square minus three x plus two. देखिए फर्स्ट वैल्यू क्या फाइंड करना, पी ज़ीरो। तो यहाँ पे हम पी ज़ीरो फाइंड करेंगे। पी ज़ीरो का मतलब ये है जहाँ जहाँ पे ये एक्स है वहाँ पे वैल्यू हम ज़ीरो पुट करेंगे, ठीक है। तो यहीं पे स्टार्ट करते हैं, ये फोर एज it is, ये एक्स के प्लेस में हमने ज़ीरो पुट किया और ये क्यूब है तो cube plus two as it is, x square and तो एक्स के प्लेस में हम यहाँ पे ज़ीरो पुट किया और ये स्क्वायर माइनस थ्री एक्स के प्लेस में ज़ीरो एंड प्लस टू। देखिए ये ज़ीरो की पावर थ्री है तो ज़ीरो ही हो जाएगा, ये पूरे एक्चुअल में इसका आंसर ज़ीरो हो जाएगा, प्लस टू का मल्टीप्लाई ज़ीरो से होगा तो ज़ीरो हो जाएगा, एंड हाँ थ्री का मल्टीप्लाई ज़ीरो से करेंगे ज़ीरो हो जाएगा और ये प्लस टू। देखिए इसका कोई मीनिंग नहीं है, तो ये लास्ट में अपना आंसर क्या आ रहा है, टू आ रहा है, मीन्स पी पी ज़ीरो का वैल्यू क्या आ गया, टू, ठीक है। अब हम फाइंड फाइंड करेंगे पी माइनस वन का वैल्यू, तो यहाँ पे हम फाइंड कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा पी और ये minus one to the power three plus two minus one square minus three and minus one then plus two. देखिए minus one to the power three है ना, तो इसका वैल्यू तो माइनस वन ही होगा, तो देखिए ये हो जाएगा फोर और ये माइनस वन प्लस ये टू, और देखिए minus one to the power two है, मीन्स इसका वैल्यू वन हो जाएगा, और यहाँ पे इसका डायरेक्टली मल्टीप्लाई करेंगे माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और थ्री वन जो थ्री प्लस टू। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ठीक है। देखिए फोर का इंटू करेंगे माइनस वन से, ये हो जाएगा हमारा minus four plus two plus और ये थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा फाइव। और देखिए इसको सॉल्व कर देते हैं ना, पॉजिटिव पॉजिटिव वाले को सम कर देंगे, तो देखिए ये फाइव सॉरी ये टू और ये फाइव कितना हो जाएगा सेवन, तो ये कुछ हो जाएगा माइनस फोर प्लस सेवन, तो सेवन में माइनस फोर करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगा इसका थ्री। मीन्स पी का वैल्यू जब माइनस वन पुट करेंगे तब हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगा थ्री आ जाएगा, ठीक है, पॉजिटिव आ जाएगा थ्री। अब हम फाइंड कर लेते हैं पी टू का वैल्यू, ठीक है। यहीं पर आप देख लीजिएगा पी टू, ठीक है, मीन्स x के प्लेस में हम क्या पुट करेंगे अब टू, तो ये फोर एज it is, यहाँ पे x के प्लेस में टू, यहाँ पे क्यूब है तो क्यूब प्लस टू एक्स स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स के प्लेस में तो टू पुट करना, ये टू हो गया और ये स्क्वायर माइनस थ्री, फिर एक्स है तो एक्स के प्लेस में टू एंड प्लस टू। अब सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए टू की पावर थ्री है तो टू की power three means two into two into two, it means eight, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, तो ये कुछ एट हो जाएगा, ठीक है। ये एक्चुअल में इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, eight plus two square means four, इसको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये हो जाएगा सिक्स और ये प्लस टू। अब देखिए एट का मल्टीप्लाई हम फोर से कर सकते हैं तो ये हो जाएगा हमारा थर्टी टू प्लस एट, ये हो जाएगा माइनस सिक्स और ये हो जाएगा प्लस टू। अब देखिए पॉजिटिव जो टर्म्स है उनको ऐड कर देंगे, ठीक है। ये थर्टी टू प्लस एट करेंगे तो ये हो जाएगा forty and forty plus two करेंगे तो क्या हो जाएगा forty two and minus six, तो इसका वैल्यू क्या आ जाएगा थर्टी सिक्स। मीन्स पी का वैल्यू जब टू होगा तो आंसर क्या आ जाएगा थर्टी सिक्स। अब पी थ्री का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। ये इधर साइड में देख लीजिएगा, पी थ्री का वैल्यू फाइंड करेंगे मीन्स एक्स के प्लेस में थ्री पुट करना रहेगा, ये फोर हो गया और एक्स के प्लेस में थ्री, यहाँ पे क्यूब है तो ये क्यूब प्लस टू, एक्स की प्लेस में थ्री, यहाँ square square minus three and plus two. देखिए थ्री टू दी पावर थ्री का मीन्स मीनिंग ये है three into three into three, ठीक है। तो इसका जब थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये कुछ हो जाएगा फोर और ये थ्री क्यूब का वैल्यू होता है twenty seven plus two three square means nine minus three three ज़ा नाइन एंड प्लस टू। अब देखिए यहाँ पे इसका इंटू कर सकते हैं ना, फोर का इंटू कर देंगे तो ये कुछ इसका आंसर आ जाएगा वन ज़ीरो एट के इक्वल, ठीक। तो ये हमारा हो जाएगा one zero eight plus nine two ज़ा एटीन एंड ये हो जाएगा हमारा नाइन और ये हो जाएगा प्लस टू। अब देखिए इनको सबको ऐड कर देते हैं, ठीक है। देखिए वन हंड्रेड एट और ये टू, वन हंड्रेड हो जाएगा वन हंड्रेड टेन और ये प्लस एटीन कर देना तो ये कुछ हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट। सारे पॉजिटिव नंबर को पहले ऐड कर देंगे तो one hundred twenty eight and minus नाइन। तो 128 में माइनस करेंगे 9 तो ये कुछ आंसर आ जाएगा 119, ये हमारा आंसर आ गया। तो इस प्रकार से P zero, P minus one, P two और पी थ्री वैल्यू पुट करके आइए बच्चों सेकंड देखते हैं। P R is equals to R minus one and R plus one. इसमें भी अपने को P zero, P minus one, P two and P three find करना है। तो आइए स्टार्ट करते हैं पी ज़ीरो से। देखिए हमारा पी ज़ीरो क्या हो जाएगा, हम आर के प्लेस में हम ज़ीरो पुट करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा आर के प्लेस में ज़ीरो और ये माइनस वन एंड यहाँ पे भी आर के प्लेस में zero and minus one, sorry यहाँ पे प्लस वन है, ठीक है। तो देखिए इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, ज़ीरो में माइनस वन करेंगे तो ये तो हमारा हो जाएगा माइनस वन और ये हो जाएगा प्लस वन। अब इनका आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस साइन का मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस साइन इक्वल टू क्या होता है माइनस। सो इसका जो आंसर है ये हमारे पास आ जाएगा minus one. Means P zero जब फाइंड करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगा माइनस वन। अब पी माइनस वन फाइंड करेंगे, ठीक है, P minus one means R के प्लेस में हम माइनस वन पुट करेंगे, ठीक है, ये वाला। अब तो देखिए आर के प्लेस में हम क्या पुट करेंगे माइनस वन, और ये माइनस वन ऑलरेडी है तो एज it is. फिर यहाँ पर भी हम माइनस वन पुट करेंगे और ये प्लस वन, ठीक है। अब देखिए ये माइनस वन और ये माइनस वन मिलके माइनस टू हो जाएगा, ठीक। तो ये कुछ हो जाएगा हमारे पास माइनस टू। और देखिए एक माइनस वन है और एक प्लस वन है, एक प्लस वन है, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा ज़ीरो। तो यहाँ पे आप लिखिएगा ज़ीरो। अब देखिए ज़ीरो का मल्टीप्लाई आप किसी भी नंबर से करेंगे तो वैल्यू क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे p minus one का वैल्यू क्या आ जाएगा ज़ीरो। अब पी टू फाइंड कर लेंगे, पी टू फाइंड करेंगे मीन्स are के प्लेस में हम टू पुट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आर के प्लेस में हम टू पुट किए और ये माइनस वन, then to और ये प्लस वन, इसको सॉल्व कर लेते हैं, two minus one one and ये हो जाएगा थ्री, और तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा three. Means P two put करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगा थ्री। अब पी थ्री का वैल्यू भी फाइंड करते हैं, तो आर के प्लेस में क्या पुट करेंगे अब थ्री, तो ये हो जाएगा three minus one and three plus one. तो देखिए ये तो हो जाएगा हमारे पास टू और ये हो जाएगा फोर, तो फोर इंटू टू करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा एट। ये सारे आंसर आ गए हमारे पास, ठीक है। आइए बच्चों थर्ड देखते हैं। तो थर्ड है हमारे पास P T is equals to two upon three T square minus one upon three T plus one upon three. तो आइए इनका भी हम P zero, P minus one, P two and P three find करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम पहले फाइंड कर लेंगे पी ज़ीरो।
तो टी की प्लेस में हम ज़ीरो पुट करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू अपॉन थ्री, यहाँ पे टी के प्लेस में ज़ीरो और ये स्क्वायर तो, तो square minus one upon three, t के प्लेस में ज़ीरो प्लस वन अपॉन थ्री। देखिए ये एक्चुअल में तो इसका वैल्यू ज़ीरो होगा, ज़ीरो का मल्टीप्लाई हम इससे करेंगे ज़ीरो हो जाएगा, यहाँ पर भी ये ज़ीरो हो जाएगा। इसको जब सिंप्लीफाई करते हैं तो इसका आंसर जो है ये बस आएगा, ठीक है। ये पूरा टर्म्स यहाँ तक ज़ीरो हो जाएगा, ठीक, और zero plus one upon three होता तो एक्चुअल में जो इसका वैल्यू है ना ये हो जाता हमारे पास वन अपॉन थ्री, ठीक। अब हम फाइंड करेंगे p minus one, तो ये हो जाएगा two upon three minus one square minus one upon three और ये minus one and plus one upon three. देखिए माइनस वन का स्क्वायर है तो वो वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगा वन के, ठीक है, वन के इक्वल हुआ और वन का इंटू करते टू से तो ये टू अपॉन थ्री ही रहेगा, ठीक। देखिए ये माइनस वन और यहाँ पर भी माइनस का साइन है तो एक्चुअल में माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे लिखेंगे वन बाई थ्री प्लस ये भी है हमारा वन बाई थ्री। अब देखिए सबका जो डिनोमिनेटर है सेम है, इसको आप वन टाइम्स लिखना और ये नंबर को as it is with sign लिखेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट नंबर क्या है two plus one and plus one, तो देखिए इसको ऐड कर दीजिएगा तो ये हो जाएगा फोर अपॉन थ्री, ये हमारा आंसर हो गया। मीन्स p minus one का वैल्यू क्या हो जाएगा फोर अपॉन थ्री। अब पी टू फाइंड करेंगे, ठीक है, पी टू तो ये हो जाएगा देखिए टू अपॉन थ्री। अब t के प्लेस में तो टू पुट करना है ना, तो ये टू हो गया और यहाँ पे स्क्वायर है तो ये square minus one upon three, t के प्लेस में पुट कर दिए two plus one upon three as it is. Simplify कर लेते हैं। देखिए टू स्क्वायर मीन्स फोर हो जाएगा, ये हो जाएगा two upon three four minus ये टू का इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कुछ ऐसे हो जाएगा two upon three plus one upon three, ठीक है। आगे सिंप्लीफाई कर देते हैं। ये जो फोर है ना यहाँ पे एक्चुअल में इसका इससे मल्टीप्लाई होगा टू से, तो ये क्या हो जाएगा eight upon three minus two upon three plus one upon three. देखिए बेस सेम है, वन टाइम्स लिखेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास, ये थ्री ये वन टाइम्स लिख लिए और ये इनको विथ साइन लिखेंगे eight then minus two plus one. देखिए ये पॉजिटिव नंबर को पहले ऐड कर देना, तो देखिए एट प्लस वन ये हो जाएगा नाइन और नाइन में आप माइनस कर देना नाइन माइनस टू, तो ये क्या हो जाएगा सेवन अपॉन थ्री। अब एक लास्ट बच गया पी थ्री का वैल्यू, ठीक है। तो पी थ्री भी फाइंड कर लेते हैं। यहाँ पे P three is equals to क्या हो जाएगा, टू अपॉन थ्री। अब यहाँ पे हम टी के प्लेस में थ्री पुट करेंगे, square minus one upon three, ये टी के प्लेस में थ्री हो गया, प्लस वन अपॉन थ्री। देखिए थ्री स्क्वायर मीन्स नाइन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू अपॉन थ्री और इसका वैल्यू क्या हो जाएगा नाइन। फिर ये माइनस, ये क्या हो जाएगा three upon three plus one upon three. इस नाइन का इससे मल्टीप्लाई कर देना तो ये हो जाएगा हमारा एटीन अपॉन थ्री और ये थ्री अपॉन थ्री रहने देना and plus one upon three. देखिए सबका बेस सेम है तो इसको वन टाइम्स लिख लेंगे और ये इनको विथ साइन लिख लेंगे, eighteen minus three and plus one. देखिए एटीन और ये प्लस वन नाइनटीन हो जाएगा एंड नाइनटीन में आप माइनस थ्री कर देना, ये वाला माइनस थ्री, तो ये कुछ हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन थ्री। ये हमारा आंसर आ गया पी थ्री का वैल्यू। ये फोर और ये फाइव आपके लिए होमवर्क रहेगा बच्चों।